हेलो दियर स्ट्रेंट्स, वेल्कम टो एईसी प्लस, अ डिटल प्लेटफॉर्म अब एडवांस इंजिरिंग क्लासेज और आप हैं इस एन्वायरमेंटल इंजिरिंग के डिटेल लेक्चर सिरीज में जहां पर हम बाते कर रहे हैं अभी केमिकल वाटर कॉलिटी पेरामेटर के उपर और आज हमारा टॉपिक ऑफ डिसकेशन होने वाला है डिजॉल्ड गैसेज जो पानी के अंदर घुलिवी होती है तो आज हम बात करने वाले हैं गैसेज वही हम उसमें भी ओर डिटेल में जाएंगे इंटू दी डिजॉल्ड गैसेज के अंदर सेचुरेटेट डिजॉल्ड ऑक्सिजन डिजॉल्ड ऑक्सिजन के ऊपर आज हमारा कम्प्रीट डिसकेशन होने वाला है क्या-क्या पढ़ेंगा है तो डिफरेंट डिजॉल्ड ऑक्सिजन के पर बात कर रहे होंगे कैसे इसको मेजर करते हैं क्या इसके पिरामेटर से इन सारी चीजों पर आज बात करेंगे तो चलिए बढ़ते हैं लेक्चर में आगे यह एक बेसिक सी इंफोमेशन जो आपको जानना चाहिए AEC की तरफ से Monday to Friday AEC की तरफ से इस टारगेट सिरीज में हम complete technical syllabus cover up करा रहे हैं on to the YouTube जो कि first time हो रहा है YouTube के उपर complete depth में जा रहे हैं syllabus में environmental engineering की classes आपको daily 4 p.m. पर देखने को मिलेंगी by me और daily शाम को Friday 5 जापको fluid magazine classes देखने को मिलेंगी by Harishit sir साथ ही साथ important यह है कि हम हर Saturday को doubt session लेकर चलते हैं जो हमने Monday to Friday पढ़ा उसी के base पर so that student का कोई भी doubt रहना जाए और साथ में हम करते हैं live question practice session ठीक है चली तो बढ़ते हैं आगे यहाँ पर हमारे पास चली बढ़ते हैं आगे अब कुछ basic सी बातों पर विचार करते हैं यह यहाँ पर जाने से पहले अगर हम बात करें कि हमारे पास कोई एक water body है कोई एक water body है मेरे पास उसमें certain amount of water is present कुछ amount का water उसके अंदर present है ठीक है अब होता यह है कि इस water body में उपर चुकि यह open to the atmosphere है तो यहाँ से atmosphere क्या करना चालू करेगा अपना atmospheric pressure लगाना चालू करेगा ठीक है उपर से जो air presence है उसका atmospheric pressure आना चालू होगा जिसमें से हमारे पास अगर देखा जाए तो N2 का presence हमारे पास approximately 78% के बराबर है इसके बाद हमारे पास आता है हमारा oxygen which is a percentage of approximately 21% इसके बाद फिर हमारे पास air gone आ जाएगा CO2 आ जाएगा which is going to be of 0.3% के बराबर which is a very small value ठीक है तो बात यह आती है कि जब यहाँ पर यह pressure लगता है atmosphere का तो कोन लगाएगा यह gases ही लगाएंगी और जब यह gases लगाएंगी तो इन gases में से N2 which is already in stable form तो यह पानी के अद उपर pressure तो लगा रहा होता है लेकिन यह पानी के अंदर घुल नहीं पाता cannot dissolve in water फिर उसके बाद बात आती है कि इस पूरे air में जो pressure लग रहा है उसका 78% हिस्सा N2 के वज़े से है मतलब जितना pressure लग रहा है उसका 78% pressure N2 के यह से क्योंकि N2 का partial presence पूरे atmosphere gases में इतना है फिर जो remaining pressure लग रहा है वो हमारे oxygen की वज़े से है और फिर बाकी कुछ यह इस तरह की different gases oxygen जब pressure लगाना चालू करती है पानी के surface के उपर लगा तो सब रहे है लेकिन oxygen की tendency पानी में जाके घुल जाने की तो pressure जैसे लगाए कि पानी जाके घुल जाती है जैसे घुलती है तो हमारे पास N2 pressure लगाएगा O2 लगाएगा N2 लगाएगा N2 लगाएगा O2 लगाएगा N2 लगाएगा ऐसे करने पर हमारा जो यह oxygen होता है यह pressure लगाते time जैसे ही pressure लगाएगा यह पानी के अंदर जाकर घुल जाता है यह पानी के अंदर जाकर घुल जाता है जैसे ही घुलेगा हमारे पास ये पानी के अंदर बन जाता है as dissolved oxygen क्या बन जाता है ये dissolved oxygen अब बात ही आती है कि पानी में oxygen dissolved तो हो गई पानी में oxygen dissolved तो हो गई लेकिन अगर सब कुछ सही है for example if I have this bottle of water पानी बिलकुल साफ है completely crystal clear है अंदर कुछ भी नहीं it is just water अगर मैं इसे surface पर डाल दू किसी भी surface पर और इसको डालने पर उपर से लगने वाले pressure के ज़से इसके अंदर कुछ oxygen घुलेगी oxygen की भी घुलने की एक limit रहेगी जो इसके अंदर maximum amount of oxygen घुल सकती है हमारे पास इसमें से भी जो हमारे पास maximum amount of O2 that can be dissolved at any temperature उसी भी कहेंगे saturated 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 dissolved oxygen मतलब एक limit से ज़्यादा oxygen पानी में घुली नहीं पाईगी क्योंकि उसका वहाँ presence इतना हो जाएगा कि जितना उपर है presence लगबग लबग उसके proportion में उतना प्रेस्ट जाएगा कि अब यह से एक्स्ट्रा पानी में घुली नहीं सकती अगर जितनी maximum घुल सकती है उसे कहते है saturated dissolved oxygen जो की temperature dependent है temperature dependent है मतलब क्या temperature से हमने एक बात ही जानी थी is inversely proportional to solubility of gases solubility of gases मतलब क्या होता इसका अगर आपने किसी भी water body का temperature बढ़ाया तो उसमें से इतने वेपर उठते हैं कि उन वेपर का solubility gases की कम हो जाती है तो किसी भी temperature पर कितनी maximum amount of oxygen घुल सकती है वो उस temperature पर भी depend करेगी चलो ठीक है मैंने आपसे कहा एक काम करो अपने चलते हैं टेस्ट करने के लिए आपने ठीक है चलते हैं कहां चलें मैंने चलो को यह किसी water body जो बिल्कुल साफ हो आपने अंटाक्टिका चलना पड़ेगा वहां पर एकदम बिल्कुल साफ complete crystal clear लेक है कोई गंदगी नहीं आ सकती हो आपके कोई रहता ही नहीं है हमने वहां से पानी सेंपल उठाया हमने पानी के सेंपल में सोचा कि यह गंदगी नहीं है तो इसमें फिर जितनी के लेक से पानी उटाई झाया कि इस पानी के अंदर टेस्टिंग करते कितनी इसके अंदर टाउपसीं होगी आप जितनी हो सकती है उतनी होगी ना नई कि अ हो चांसेे हैं कुछ अलग हो जाए कि उस पर UPर से पानी में आके ऑक्सियन गुल तो रही है अंदर कोई बैठा है जो उस oxygen को consume कर सकता है कौन consume कर सकता है microorganism सर microorganism क्यों consume करेंगे क्योंकि उनको जिبेट रहना है सर microorganism पानी में क्या करेंगे क्योंकि उनको organic matter मिल रहा है सर pe mag ऑर्गेनिक मेटर कहां से आएगा कहीं से भी गंदगी आ सकती है वो ऐर्गेनिक मेटर ही तो है तो सर इसका मतलब ये कि किसी पानी में अगर कहीं से गंदगी आई तो उस गंदगीं को खतम करने के लिए बेक्टेरिया कर जायेगा बिल्कुल ग्रो dissolved oxygen से कम value कि अगर पानी में oxygen मिली समझ जाना अंदर कोई न कोई तो है जो इस oxygen को गयाप कर रहा है और वो कोण होगा that is the microorganism और microorganism है तो तुम्हें यही तो पता करना था कि तुम्हारे पानी के अंदर अगर oxygen की कमी है तो क्यों है? it is due to some microorganism in it तो हमारे पास dissolved oxygen का test पानी में बताता है कि क्या उसमें pollution है भी या नहीं तो वही पर विचार करते हैं हमारे पास यहां पर if I talk about gases either gets dissolved from atmosphere according to their partial pressure or may be induced due to organic matter present in water and undergoing various chemical and biological changes तो हमारे पास इसका मतलब क्या होता है induced due to organic matter present in water कोई भी organic matter जब पानी के अंदर present होता है organic matter क्या होगा? एक फल ले लो फल सड़ेगा तो बदबू आती है उसमें से बिलकुल आती है क्यों? क्योंकि उसमें से अलग-अलग तरे की gases evolve हो रही है तो अगर किसी फल को पानी में डाल दो, वहाँ भी सड़ सकता है उसमें से भी gases बनेंगी तो पानी में घुल सकती है ना? पानी में dissolved oxygen मतलब पानी में कई प्रकार की gases atmosphere से घुल सकती है या अंदर को और्मेटर रिकंपोस हो रहा है उससे भी घुल सकती है तो हमारे पास gases that can be found in water आर क्या-क्या हो सकती है हमारे पास तो O2 CO2 CH4 H2S NH3 अगर पानी में प्रेजन्ट है इफ प्रेजन्ट इन अगरें अगरें इन sufficient quantity कर दएक्ते हृई एक प्रश्स कोयु पतू कर दित्क पिकिय। तिम्हुन अचेréal ie कौ फ्रिथ टने कर दो पतो है इसके आ पिंड्य। आम़रें का प्रष स्टनिकेंट Ci तो भडि़िश प्रप्ठी इसकास स्टनि Indicates no pollution in water लेकिन अगर मुझे पानी में इन में से कोई भी मिल गया If any of this is found in water Indicates पहला पॉइंट Deficiency of Oxygen दूसरा पॉइंट Pollution due to organic matter Pollution due to organic matter पानी में अगर भरपूर मात्रा में Oxygen मिले समझ जाना पानी बहुत साफ है और कोई गंदगी नहीं है पानी में Oxygen मिलने के बज़ाए अगर यह मिले समझ जाना पानी में Oxygen की कमी है और पानी के अंदर organic matter का pollution है CO2 is responsible for its acidic property methane explosive property के लिए जाना जाता है H2S अपने आप में एक सड़ेवे अंडे की तरह बदबू आती ही Rotan egg like smell similarly ammonia बहुत strong pungent smell होती है तो पानी के अंदर Oxygen या Gases atmosphere से आ सकती है या फिर अंदर organic matter के pollution से आ सकती है यह पाए जाए तो गंदगी है यह पाए जाए तो पानी साफ है अगर यह नहीं पाई गई तो इसकी deficiency मलेगी deficiency का मतलब यह वाली गंदगी मिलेगी तो पता चलेगा कि पानी में pollution है या नहीं है आगे बात करते है if CO2, H2, CH4, NH3 are found in water means there is no pollution sorry are not found in water means there is no pollution water and we will have sufficient amount of oxygen temperature in water is referred as saturated dissolved oxygen any deficient of oxygen in water with respect to saturated DO indicates the presence of organic matter in water तो यह बात ध्यान रखिएगा हमारे पास यहां पर अगर हम बात करें saturated DO at 20 degree Celsius in water is found to be 9.2 mg per liter के बराबर पानी में saturated dissolved oxygen 20 degree Celsius पर कुछ इतनी पाई जाती है temperature कम करोगे तो solubility of gases क्या हो जाएंगी temperature के inversely proportion temperature कम करोगे solubility gases बढ़ जाएगी temperature बढ़ाओगे कम हो जाएगी तो यह बात पता होनी चाहिए पानी के अंदर अंदर मचलिया रहती है मचलियों को जिवित रहने के लिए कुछ oxygen चाहिए minimum कितनी oxygen चाहिए minimum oxygen they require is equal to 4 mg per liter बात ध्यान रखिएगा at any given temperature कोई भी temperature क्यों ना हो चाहे temperature बढ़े है चाहे घटे मचलियों कोई मतलब नहीं मचलियों को minimum 4 mg per liter oxygen चाहिए अगर मिलता है तो जिवित रहेंगी नहीं मिलेगा तो मर जाएंगी और हमारे पास वहाँ से fishes के life जो हो खतम हो जाएगी बात ध्यान रखिएगा हमारे पास जब हम बात करते हैं इसमें एक और भी point को सोचा जा सकता है कि यह हमारे पास water body है this is the water body that we have water body के अंदर कई सारे plants भी होते हैं क्या होते हैं कई सारे plants भी होते है तो यह plants क्या करते हैं यहां पर this plants do photosynthesis process और photosynthesis process में क्या release करते हैं यह O2 release करते हैं अब हमारे सामने situation पूछी जा सकती है the situation is somewhat like this कि पानी के अंदर maximum dissolved oxygen कब पाया जा सकता है imagine करते हैं situation को मुझे बता ना रात का समय है temperature जादा होगा या कम सर कम होगा temperature कम होगा तो solubility of gases क्या होगी जादा होगी मतलब पानी में dissolved oxygen जादा मिलेगा या कम सर solubility जादा है तो जादा ही मिलेगा oxygen चलो ठीक है रात का समय है oxygen की solubility बढ़ गई ठीक है लेकिन रात में sunlight तो नहीं है न फोटन देजिस प्रोसेस नहीं होगा oxygen नहीं बनेगी तो अब यह फोटन देजिस प्रोसेस की जो oxygen रिलीज होती थी दिन में वो कम हो जाएगी यहां से कुछ oxygen बढ़ी यह कम हो गई इसका कुछ एक level बना ठीक है कुछ एक value आई होगी नहीं पता भी कितनी बट इट में भी इसे value बढ़ बात करते हैं दोपर के 12 बजेगी दिन के समयगी क्या हो रहा होगा ऊपर से sunlight गिर रही होगी photosynthesis process के दोरान काफी सारी oxygen बन रही होगी बन गई oxygen पानी में आ जाएगी क्योंकि dissolved form में तुरंट पानी ले लेगा इसे पानी में घुल जाएगी तो पानी का oxygen level बढ़ जाएगा चुकि दिन का टाइम है temperature जादा होता है temperature जादा होता है तो गैसे से solubility कम हो जाती मतलब उपर से घुलने वाली oxygen कम हो जाएगी ये वाली oxygen कम हो जाएगी dissolved oxygen और photon बढ़ जाएगी पिछले case में ये बढ़ रही थी ये कम हो जाएगी इन दोनों ही खेल में ये confusion create हो जाता है कि सबसे maximum level of oxygen रहेगा कब हमारे पास हम ये कह सकते हैं maximum dissolved oxygen in water in river water is during mid noon दिन में बारा बजे due to photosynthesis process releasing extra oxygen during day time and very less reduction of atmospheric oxygen due to increase in temperature तो temperature के बढ़ने से थोड़ा सा ही कम हमारा temperature बढ़ने से थोड़ा ही कम oxygen लेवल गिरता है लेकिन photosynthesis करन अच्छा खासा गिर उड़ जाता है तो दोपर के टाइम पे जादा amount of oxygen देखने को मिल जाती है आगे बढ़ते हैं हमारे पास अगर मुझे titration process की मदद से पता लगाना है पानी में dissolved oxygen कितना है तो जो titration method है hardness के लिए उसे वर्सनेट method कहा जाता था chloride testing के टाइम पे या फिर सुरी हाँ hardness में पे वर्सनेट solution का वर्सनेट method कहा जाता था chloride की टाइम पे मोर्स method कहा गया dissolved oxygen time पे इसे Winkler's method कहा गया कैसे करते हैं जरा देखिएगा कैसे test perform करते हैं जरा देखिएगा step में पहला step 200 ml डियो बोटल इस टेकन 200 ml की डियो बोटल ली हमने और 200 ml की डियो बोटल लेने के वाला बाद filled with water sample उसमें water sample फिल कर लिया और water sample फिल करने के बाद इसमें हम कर रहे हैं add 2 ml Mn O2, just let me drink some water चले ठीक है तो बात करते है adding 2 ml of Mn O2 sorry मैंने Mn O2 लिख दिया यह Mn O2 नहींगे Mn O2 तो प्रोट्ट बने का Mn SO4 डालेंगे तो adding 2 ml Mn SO4 plus alkali iodide azide हमने क्या किया? 2 ml का Mn SO4 डाला alkali iodide azide बनाया ठीक है बनाया मतलब यह add किया दोनों चीज़े add करने पर add करने के बाद हमें यहाँ पर result मिलते हैं दो तरक है दो तरक result मिलते हैं अगर if O2 is absent या फिर if O2 is present पानी के अंदर या तो oxygen का presence हो सकता है नहीं हो सकता है आप कहीं से पानी उठा के लेकर आयों टेस्टिंग करना है कि उसमें dissolved oxygen कितना है दो chances बनेगे ना या तो हो यह नहीं उसके अंदर या हो तो कितनी हो अगर नहीं है if O2 is absent तो हमें मिलता है white precipitate white precipitate is formed वहीं पर हमारे पास अगर present है O2 तो हमें orange brown precipitate बनेगा orange brown precipitate is formed तो जैसे ही orange brown precipitate बना हमने इसी को समभाल लिया इसी को समभाल लिया मतलब हमने इसके बाद process को आगे बढ़ाया care presence है oxygen तो है तभी ऐसा precipitate बना है ठीक है बन गया अब हमने क्या करना है इसके अंदर हमें अब add 2 ml of concentrated H2SO4 2 ml का concentrated H2SO4 डाल दो जैसे ही डालोगे आपका precipitate तो dissolve हो जाएगा ठीक है precipitate gets dissolved concentrated H2SO4 है बट this step does DO fixation in sample what is DO fixation पानी में आपने consonant H2SO4 डालने से पूरे precipitate को dissolve तो कर दिया लेकिन अब DO fix हो चुका है इसका अब आप चाहे sample को खुला ही क्यों ना रख दो 6-8 घंटे के लिए इसमें कोई extra oxygen अब घुलेगी नहीं उपर से चाहे तुम कितनी भी oxygen घुलने कोशिश कर लो अब नहीं घुलेगी क्यों testing करते हो कभी-कभी time लग जाता है तो उस time से हमें problem है कि time लगते-लगते अगर अलग से कोई oxygen अड़ हो गई पानी में तो हम नहीं चाहते ऐसा हो पता जला जहां से sample उठा के लाएगे वहां तो oxygen कमी थी वहां से लाते-लाते रास्ते में कुछ oxygen जुल add हो गई कुछ oxygen process के दुरान add हो गई कुछ testing के दुरान add हो गई खेली घतम हो गया test का result कुछ आएगा असलिएत कुछ हो और है हम डियो fix करना चाहते हैं डियो fixation क्या मदद करता है helps to fix the डियो of water such that no extra dissolved oxygen gets in no extra oxygen gets dissolved यह कर लिए आपने यह कर लेने के बाद what is to be done is अब आप आते हो आगे चल कर now add two drops of starch what is starch? starch हमारा color indicator है आपने आपने जैसे स्टाइच डाला आपने जैसे स्टाइच डालने के बाद what is going to happen is solution turns blue in color solution का color हो जाता है completely blue तो solution completely blue color का हो जाता है ऐसे में हमारे पास हमारा solution blue color का होने के बाद अब हम इसको करना चालो करते हैं titrate now titrate it with sodium thiosulphate till it becomes colorless जब तक कि ये colorless ना हो जाए तब तक क्या करते रहो titrate करते रहो जब ये इसका solution colorless हो जाए ठीक है amount of sodium thiosulphate used to make solution colorless is equal to is equal to equal to is equivalent to do of sample इसी पता दलेगा पानी में कितना do रहा होगा तो ये एक तरीका है इसी यूँ कहते हैं Winkler's Method कैसे किया देखो जड़ा 200 ml की BOD bottle ली sample डाला इसके अंदर MNSO4 डाला 2 ml का alkali added azide डाला हमने इसके अंदर precipitate बनेगा हमारे पास completely mix करेंगे तो precipitate अगर बनता है ठीक है इसके अंदर हमारे पास precipitate अगर orange brown precipitate बना तो उस scale में हम समझेगे कि DO present है इसी में मिला दो 2 ml का concentrated S2SO4 concentrated sulfuric acid डालेंगे तो क्या मिलेगा हमारे पास the content completely get mixed पूरा dissolve हो जाता है हमारा precipitate फिर हम इसको क्या करते हैं इसी के अंदर add करते हैं हमारा starch indicator starch indicator add करने के बाद हम उपर से डालना चालू करते हैं sodium thiosulfate sodium thiosulfate डालना चालू करते हैं जब तक की डालते रहा है जब तक की colorless न हो जाए फंडा बड़ा simple सा है लेकिन हमारे पास but this test test gets error in result due to yeah result if other oxidizing agent are present in water example के तो बात कर लो NO3 minus तो अगर पानी के अंदर कोई दूसरे oxidizing agent पानी में है तो वही इस test को drive कर देंगे हमारे result ही गलत आएगा तो हम क्या करते हैं इसको now therefore we add NaN3- that is sodium azide along with alkali iodide azide because it will act as reducing agent and nullify the effect of oxidizing agent. जब हमने ये कुछ additional काम किया तो method का नाम पढ़ जाता है hence referred as modified Winkler's method modified Winkler's method तो ये एक information थी regarding the test that is being done कैसे किया जाता है पूरा procedure है हमारे पास ध्यान रखे का बाद को सारे ही सवाल exam में बनते हैं तो ये था हमारे आज के lecture का end मिलते हैं अगले lecture में जहां पर हम chemical quality parameter से उठकर अब biological water quality parameter पर आने वाले हैं एक basic सी information है AEC plus application पर ये कुछ batches run हो रहे हैं जो आप enroll कर सकते हैं अगर आप state AEJ exam या SSCJ को focus करना चाहते हैं तो अगर आपका non-technical portion Wink है तो आप इन अलग-अलग courses के थूँ एक ही course के थूँ इस अपड़ेट को भी cover up कर सकते हैं the test series that we have for the SSCJ so thank you very much everyone of you for joining in this session thank you good bye